अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब। तो अभी हो रहा है मॉर्निंग का टाइम और यहाँ बना रही हूँ मैं सुबह का नाश्ता। तो नाश्ते में जो हमारे यहाँ ज़्यादातर बनता है वही बन रहा है, पोहा। तो बस यहाँ पर मैंने प्याज और मिर्च काट कर रख ली है, मटर रखी है और पोहे को धोकर रख लिया है, तो वो अच्छे से फूल जाता है इसलिए। और बस यहाँ पे ये थोड़ा सा ऑयल डाल दिया, उसमें मैंने जीरा और राई डाल के प्याज और मटर और हरी मिर्च भून ली थी और इसमें हल्दी डाल दी और बस अब पोहा डाल दूँगी। और इसमें पोहे में मैंने नमक, थोड़ी सी चीनी और धनिया पत्ती काट के डाल दी है। तो बस अभी इस सब चीज़ों को मिक्स कर दूँगी और ये पोहा बनके हमारा तैयार हो जाएगा। तो ये हमारा आज का नाश्ता है। और जब तक ये पोहा मिक्स करके रखा है तो मैंने पपीता कट कर लिया था। तो यहाँ पे ये देख लीजिए पोहा मैंने निकाल लिया मैं हूँ। तो यहाँ ये हम कल लेकर आए थे। इस तरीके का चीज़ ना हमने पहले यूज़ नहीं किया है, तो इस बार मैंने कहा ये वाला लेकर चलते हैं, इससे पहले नहीं यूज़ किया है। हर बार आपने देखा हो स्लाइस वगैरह यूज़ करते हैं। तो ये ब्रेड लेकर आए हैं और इन आलिया को जो है इसी तरीके से पसंद है। तो बस यहाँ पे मैंने जिस तरीके से मैं प्याज तैयार करती हूँ ना, प्याज में नमक, चाट मसाला डाल के और बस सॉस डाल के और हल्का सा प्याज को फ्राई करके इस तरीके से बना लेती हूँ इसका एक चटनी टाइप, और बस उनको लगा देती हूँ। और एक ब्रेड की स्लाइस पे ये जो ये चीज़ है वो लगा लूँगी। और बस यहाँ देखिए ये सैंडविच बनके तैयार हो गई है। तो बस इनको थोड़ा सा सेक लिया था और ऊपर से भी चीज़ लगवाया है। बेटू ने बोला कि ऊपर से भी मम्मी चीज़ लगाना, क्योंकि उसने टेस्ट किया तो उसको बहुत ज़्यादा अच्छी लगी। और यहाँ देख लीजिए अभी हो रहा है शाम का टाइम, डायरेक्ट मैं शाम को मिल रही हूँ आप लोगों से, क्योंकि फिर बहुत सारे काम थे तो वो किए। और यहाँ देख लीजिए मौसम बहुत ज़्यादा अच्छा हो गया है, बारिश हो रही है। और यहाँ देख लीजिए इंद्रधनुष भी निकल आया है। तो जब बारिश होती है और धूप निकलती है तो इंद्रधनुष ज़रूर से निकलता है और इसको देखकर बच्चे बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं। तो मैं दिखा रही हूँ जूम करके, लेकिन वो बहुत ज़्यादा हल्का है और कुछ सेकंड के लिए आया था और चला गया था। तो आलिया बस अपने फ्रेंड से बात कर रही है, उसके फ्रेंड <laughs> रहते हैं यहीं पर, आसपास के बच्चे हैं, तो ये बस दूर से ही बात कर लेते हैं, नीचे खेलने की बोलते हैं, लेकिन हम लोग भी जाते नहीं हैं इसलिए। तो ये लेकर आए आज चिकन, और क्यों लेकर आए हैं वो मुझे पता है, क्योंकि हम लोग कल टीवी पे ऐसे ही देख रहे थे, शहरों की रेसिपी बताते हैं ना, मतलब हर शहर में क्या फेमस है, तो हम कभी कभी वो चैनल देखते हैं और हमें अच्छा लगता है। स्ट्रीट फूड के बारे में बताते हैं ना, हर शहर के कौन कौन से जायके हैं, तो हम वो ही देख रहे थे कल। तो कल हमें एक रेसिपी पसंद आई <laughs> तो फिर ये बोलने लगे कि सिफा तुम बना लोगी ये रेसिपी। मैंने कहा हाँ, देखने में तो इजी लग रही है, बना लूँगी। <laughs> तो बस कल बात हुई थी, लेकिन मुझे नहीं पता था कि ये अभी चिकन लेकर आ जाएंगे। तो ये चिकन लेकर आए हैं, मैं अभी नहीं बना रही हूँ, अभी तो रात के बज रहे 10। तो उसके लिए ना चिकन मैरिनेट करके रखना है, तो उसी के लिए मैं लहसुन छील रही थी। और लहसुन इतना छोटा छोटा था कि वो बहुत देर, मतलब मैं 9 बजे की आई हूँ और अभी 10 बज रहे हैं रात के। तो अभी एक पोपट हो गया मेरे साथ। <laughs> <laughs> तो मतलब है ना, मैं लहसुन मैंने छील लिया, मैंने कहा अदरक छील लूँ और अदरक ख़त्म। मतलब मैंने इस फ्रिज में ढूंढा, उस फ्रिज में ढूंढा और अदरक ही नहीं है। मतलब मुझे एक गांठ भी मिल जाती ना तो मैं उसको डाल देती बस, लेकिन अब क्या कर सकते हैं, 10 बज रहे हैं। चलिए बिना अदरक के ही मैरिनेट करके रख देते हैं चिकन को। <laughs> किस किस के साथ ऐसा होता है? मेरे साथ तो अक्सर हो ही जाता है। और मैं अगर ये बात बोलूँगी ना भी तो फिर हर बार मैं आपसे बोलती हूँ कि अगर मैं ये चीज़ भूल गई हूँ और मैं बोलूँगी तो फिर इसलिए मैं बोलूँगी नहीं कुछ भी। मैं बिना अदरक के ही जो है ना सिर्फ लहसुन डाल दूँगी उसमें और मैरिनेट करके रख दूँगी, क्योंकि सुबह जो है ना मुझे लंच में वो वाली रेसिपी बनानी है। तो बहुत ही अच्छी रेसिपी है और बिल्कुल सिंपल सी है, लेकिन हम लोग जो है ना पहली बार बनाएंगे और टेस्ट करेंगे, क्योंकि हमारे यहाँ इस तरीके की चीज़ें नहीं मिलती हैं। मैं बताती हूँ कि हमारे यहाँ नॉन वेज वगैरह नहीं मिलता है, तो बस अपने घर पे बना के देखते हैं, कोशिश करते हैं। तो बस इसमें से थोड़ा सा चिकन लूँगी, सिर्फ पीस पीस थोड़े से, बॉयलनेस चिकन बोलते हैं ना वो, और उनको मैरिनेट करके रखूँगी। तो अब चिकन तो जो है ना बहुत सारा है, तो मैं सोच रही हूँ बटर चिकन बनाऊँगी कल। चिकन कैसा होता है ना, हाथ से ही टूट जाता है, बारीक बारीक तरीके से छोटे छोटे पीस चाहिए, तो बस वही करके मैं रख रही हूँ। जब कोई चीज़ की अचानक से पता चलती है ना तो बड़े दिक्कत सी हो जाती है। वैसे बहुत सारा अदरक रखा था लेकिन हो गया ख़त्म, ध्यान नहीं दिया। <laughs> और आज सोच भी रही थी कि मंडी जाएंगे, लेकिन कामों में टाइम में से निकल गया कि जा ही नहीं पाए। ये बोल रहे थे कि मंडी चलना तो सब्जियां वगैरह बता देना बसंत से, क्योंकि मैं बोलती हूँ ना कि तुम ये ना लाए वो ना लाए, तो इसलिए। चलो चिकन आ गया तो इस बहाने ये कल मुझे सब्जी बनाने की कोई टेंशन नहीं है कि क्या बनाऊँ, क्योंकि ये वो लेडीज़ों की बहुत बड़ी प्रॉब्लम रहती है कि खाने में क्या बनाएंगे। और ऐसे पता चल जाए ना, कंफर्म हो जाए कि हाँ ये चीज़ बनेगी, तो फिर बड़ा रिलैक्स सा फील लगता है। तो अब ये चिकन आ गया ना तो मुझे पता है कि मुझे यही बनाना है, और इसीलिए मैंने लहसुन जो है ना ज़्यादा छील लिया है, क्योंकि सुबह के लिए, क्योंकि अभी इसमें इतना लहसुन नहीं जाएगा। मैंने सुबह के हिसाब से छील लिया, कि सुबह मुझे छीलना नहीं पड़ेगा। और मैंने चिकन की ना उधेड़ा बुनी कर दी है <laughs> उधेड़ डाला पूरा चिकन को, क्योंकि जो ही मुझे पीस ऐसे लग रहे हैं जिनमें से मैं निकाल सकती हूँ तो उनमें से मैं निकाल रही हूँ। बस इतना काफ़ी है। ये मैंने इतना जो सिर्फ पीस पीस मैंने तोड़ लिए हैं ये, और अभी इतना सारा चिकन है जिसका मैं बटर चिकन बना लूँगी, है ना, जैसा मैंने मुरैना में बनाया था।
तो अभी मैं इसको धो लेती हूँ। तो बस यहाँ पे चिकन जो है ना धोकर लेकर आ गई हूँ और बस अब इसमें मैं डाल दूँगी लहसुन, जो मैं इसको इस तरीके से दरदरा पीस लूँ, क्योंकि अगर अदरक भी होता तो फिर मैं मिक्सी जार में जो है ना उसको पीसती, लेकिन अब लहसुन था तो फिर मैंने कहा ऐसे ही कर लेती हूँ। तो बस ये कर दिया है। और अब मैं जो है ना इसमें नमक डाल दिया है और मिर्च पाउडर और ये धनिया पाउडर और ये मैं डाल दूँगी थोड़ा सा फूड कलर, जो जर्दे का कलर रहता है वो, और ये मैंने डाल दिया है भुना हुआ जीरा पिसा हुआ। और यहाँ दही रखा हुआ था थोड़ा सा, तो मैंने दही भी डाल दिया है। और ये काली मिर्च पाउडर और गरम मसाला पाउडर और इन सभी को मिक्स कर लूँगी अच्छे से। और फिर मेरा मन नहीं माना तो मैंने हल्दी भी डाल दी। और यहाँ देख लीजिए आलिया भी आ चुकी हैं। और बस एक अंडा रखा हुआ था तो मैंने वो अंडा भी डाल दिया, क्योंकि देखो जितनी चीज़ें डालेंगे उतना ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो बस यहाँ पे जो चिकन है उसको मैंने डाल के अच्छे से मिक्स करके और फ्रीज में रख दूँगी, तो ये अच्छे से मैरिनेट हो जाएगा। तो ये देख लीजिए अच्छे से मिक्स कर दिया है। Good morning. तो अभी हो रहा है नेक्स्ट डे, तो आप लोगों से मैं मिली थी रात में और अब हो गई है सुबह। तो आज जो मेरा ब्लॉग है 2 दिन का हो जाएगा इस बार। और बस अभी सुबह सुबह मैं बच्चों को लेकर ऊपर आ गई हूँ, क्योंकि आज बच्चे जल्दी उठ गए थे और आज धूप भी नहीं निकली थी, क्योंकि कल बारिश हुई थी ना, तो इस वजह से आज का मौसम भी अच्छा है। तो फिर मैंने कहा चलो ऊपर चलते हैं, थोड़ा सा खेल कूद लेना, क्योंकि बच्चे बाहर तो जा नहीं पाते हैं, तो इसलिए घर में ही उनको एक्टिविटी करवाते रहते हैं या फिर हम लेकर चले आते हैं शाम के टाइम पर, तो बच्चे भी खुश हो जाते हैं। और घर में रह रहकर वही टीवी मोबाइल देख देख के, तो अभी छुट्टी हो रखी है तो ये भी नहीं है कि हम मैं उससे बोलूँ कि पढ़ाई कर ले, क्योंकि देखो अभी कुछ दिन का तो गैप मिलना चाहिए। 3-4 तारीख से फिर से उसकी क्लास चालू हो जाएंगी, तो इसलिए मैं अभी उससे बोलती नहीं कि पढ़ लो। और तो बस अभी थोड़ी सी छुट्टियां हैं, अब जैसे हम छुट्टियां मनाते थे तो उसी तरीके से मैं चाहती हूँ मेरे बच्चे भी छुट्टियां मनाएं। तो बस यहाँ आलिया और इनाया दोनों एंजॉय कर रही हैं। और आज बहुत जल्दी उठ गई, वैसे लेट उठती हैं क्योंकि मैं भी नहीं उठाती कि क्या काम है इनका उठ के, तो इसलिए मैं उठाती नहीं हूँ, लेकिन आज जल्दी उठ गई तो मैंने कहा चलो ऊपर चलते हैं, तुम खेल लेना, हम भी बैठ लेंगे आराम से, फ्रेश फ्रेश सुबह की ठंडी ठंडी हवा खाएंगे। और मुझे एक कमी लगती है कि अगर हमारे घर के आसपास कहीं पर जो है ना एक पार्क वगैरह होता छोटा, जैसे कि बड़े शहरों में होता है ना, हर जगह छोटे छोटे पार्क तो ज़रूर मिल जाएंगे, जो भी कॉलोनी रहती है तो उनके पास एक पार्क तो होता ही है, लेकिन हमारे यहाँ तो दूर दूर है। <laughs> तो बच्चे भी बहुत ज़्यादा मिस करते हैं, हम बड़े भी मिस करते हैं, क्योंकि हरी हरी जगह पे घूमने का मज़ा ही कुछ अलग है। तो बस यहाँ आलिया बैठी हुई हैं और बोल रही हैं कि मम्मी मैं चिमटियों से ना फूल बना रही हूँ। मैंने कहा ठीक है बनाओ।
और इनाया तो बस पानी की चीज़ मिल जाती है तो बस खेलना स्टार्ट कर देती है। उनको तो पता नहीं पानी से क्या, छोटे बच्चों को क्यों होता है, मतलब पानी से खेल करना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है उनको। हाँ, बस उनको मिल जाए कुछ ना कुछ चीज़ और पानी का नल मिल जाए नीचे तो बस। ये देख लीजिए कप मिल गया उनको खिलौने का और बस पानी भरने गई। अब ये खेलती ही रहेंगी, यही करती रहेंगी। <laughs> तो चलिए फिर मिलते हैं आप लोगों से। तो अभी टाइम हो गया है दोपहर का और मैं आई हूँ छत पर और बहुत ज़्यादा गर्मी है, बहुत तेज़ धूप है मतलब। लेकिन ये भी है कि पता नहीं है कब मौसम चेंज है, क्योंकि आजकल ऐसा ही रह रहा है कि सुबह से दोपहर तक बहुत तेज़ धूप रहती है और शाम को मौसम ठंडा हो जाता है, अच्छा बारिश वाला हो जाता है। कभी सुबह से मतलब मौसम का कोई पता नहीं है कब कैसा मौसम है। तो अभी तो इस टाइम पे बहुत ही धूप है और मैं करने आई थी अपनी वीडियो में वॉइस ओवर, तो बस अभी नमाज़ पढ़ के फारिग हुई हूँ, फिर मैं वॉइस ओवर करने आ गई। अभी खाना नहीं खाया है तो बस अभी वॉइस ओवर देने के बाद अब मैं खाना खाने जा रही हूँ। लेकिन वॉइस ओवर तो दे दी, लेकिन मैंने जो है ना कल ही सोचा था कि मैं अपनी वीडियो में एक कमेंट का रिप्लाई करूँगी, लेकिन मैं भूल गई। दिमाग से ऐसी ये बात को सोच लो वो निकल जाती है। तो और मैंने वीडियो में अपने एंड भी नहीं किया था, तो मैंने कहा चलो अब मैं कर देती हूँ और जो मुझे बात करनी है वो भी कर लेती हूँ। तो कमेंट ये है कि काफ़ी लोग पूछते हैं कि आप आलिया को उर्दू अरबी नहीं पढ़ा रही हो, वो उर्दू अरबी वगैरह पढ़ने नहीं जाती है क्या? तो अभी तो आलिया फ़िलहाल नहीं जाती है, क्योंकि मैंने इसका रिप्लाई पहले भी किया है कि यहाँ पे कोई भी पढ़ाने वाला नहीं है आसपास, क्योंकि हम जिस कॉलोनी में रहते हैं वहाँ यहाँ पर ज़्यादा मुस्लिम नहीं रहते हैं, यहाँ से दूर रहते हैं मुस्लिम लोग, और वहाँ पे काफ़ी सारी मस्जिद मदरसे वगैरह हैं। लेकिन बस वही प्रॉब्लम है कि इतनी दूर भेजें कैसे, किसके साथ, और कोई ऐसा ही मतलब ऐसे कोई आसपास के बच्चे भी जा रहे हो तो उनके साथ भेज दें, तो ऐसा भी नहीं है। तो आलिया अकेली पड़ गई है, तो इस वजह से उसका इतना लेट हो गया है। लेकिन फिर भी मैं सोच रही हूँ और कोशिश भी मैंने की है, क्योंकि अभी 3-4-5 दिन पहले मैं गई थी, कपड़े से डालने जाती हूँ मैं उनके यहाँ पर, तो उनसे मैं खाला बोलती हूँ, तो उनसे मैंने बोला था कि खाला अगर कोई पढ़ाने वाला हो तो आप बता दो, क्योंकि मुझे आलिया को पढ़वाना है। तो उन्होंने एक लेडीज़ बताई हैं जो वहीं पर पढ़ाती हैं, और उनका घर ही हमारे घर से बहुत दूर है, मतलब पहुंचने में ही है ना 15-20 मिनट लगेंगे गाड़ी से, बाइक से जाएंगे ना तो। और फिर अकेली बच्चे को इस टाइम पर छोड़ना <laughs> नहीं लगता है सही, इसलिए तो वो मतलब अभी वहाँ का डिसाइड नहीं है। लेकिन फिर भी मैंने कहा मैं सोचूंगी वहाँ की, लेकिन अभी मेरा ये है कि अगर आप कोशिश कर लें कि कोई घर पे चला जाए पढ़ाने के लिए तो वो बहुत अच्छा है। तो उन्होंने बोला कि मैं देखूँगी, हवा चल रही है, मैं देखूँगी और बता दूँगी जब तुम कपड़े उठाने आओगी। तो बस आज या कल मैं कपड़े उठाने जाऊँगी, तो फिर देखती हूँ क्या जवाब देती है। अगर कोई नहीं मिलता है तो फिर वहीं पहुँचाना पड़ेगा, लेकिन बस यही है कि ले जाना और फिर लाना तो बहुत दिक्कत वाली, क्योंकि कभी टाइम होता है कभी नहीं भी होता है टाइम, तो इस तरीके से हो जाता है। तो बस यही है रिप्लाई कि अभी तो आलिया फ़िलहाल नहीं पढ़ती है, मैं ही घर में उसको पढ़ाती रहती हूँ और टीवी में भी लगा देती हूँ। आजकल तो ऑनलाइन भी रहता है, तो उस तरीके से भी मैं मतलब कोशिश कर रही हूँ जब तक नहीं हो पा रहा है इंतज़ाम के कोई पढ़ाने वाला आ जाए या फिर वो पढ़ने जाने लगे। तो अभी तो ऐसा चल रहा है। लेकिन मैंने पता है जब आलिया स्कूल पढ़ रही थी और जब भी आप लोगों के कमेंट आए तो मैंने जब से कोशिश स्टार्ट कर दी थी कि कोई तो मिल जाए। मैंने काफ़ी लोगों से बोल रखा है कि कोई पढ़ाने वाला हो तो बताएं, कोई पढ़ाने वाला हो तो बताएं। मैंने काम वाली आंटी से ही बोला था, उनने भी मना कर दिया था। तो काफ़ी लोगों से मैंने बोल रखा है, लेकिन अभी तो कोई पढ़ाने नहीं आया है। और देखो कब होता है इंतज़ाम कोई पढ़ाने आ जाए, क्योंकि देखो मुझे भी इसकी टेंशन है, इसकी चिंता है कि बच्चा देखो हर माँ को रहता है कि उसका बच्चा बचपन में ही जो है ना अरबी उर्दू अपनी दीनी तालीम पढ़ ले, बहुत अच्छी बात है। तो बस ये था कि अभी <laughs> तो नहीं पढ़ती है, लेकिन इंशाल्लाह आगे चल के ज़रूर पढ़ने लगेगी वो, या तो फिर वो जाने लगेगी या फिर कोई उसको पढ़ाने आने लगेगा। तो आज या कल इसका जवाब मिल जाएगा। तो अगर जैसे ही अगर कुछ भी होता है, अगर वो आते हैं पढ़ाने तो ठीक, तो मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी, या फिर आलिया जाती है तो मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी, ठीक है। तो बस अब इस वीडियो को मैं करती हूँ एंड, क्योंकि अब मैं जा रही हूँ नीचे, भूख भी लग रही है तो खाना खाते हैं, बहुत लेट हो गया है, 3 3:30 बजे का टाइम हो रहा होगा। और बस धूप में भी खड़ी हूँ, गर्मी भी बहुत ज़्यादा लग रही है। तो चलिए इस वीडियो को एंड करते हैं, फिर मिलते हैं आप लोगों से। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।